Anant Chaturdashi के दिन भगवान नारायण की उपासना भी परम सुखदायी और कल्याणकारी मानी गई है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, जिससे अनंत लाभ की प्राप्ति होती है। तो आइए आपको बताते हैं क्या है Anant Chaturdashi की ये महिमा।
एक और गणपति बापा की विदाई का मनोरम दृश्य होता है। उनके भक्त अपनी झोलियां बापा के आशीर्वाद से भरते हैं, तो दूसरी ओर शयन मुद्रा में लीन श्रीहरि की उपासना इस दिन करने से जन्मों के कष्ट दूर हो जाते हैं और मोक्ष का द्वार खुल जाता है। Anant Chaturdashi का दिन बड़ा ही पुण्य फलदायी होता है। Anant Chaturdashi को गणपति विसर्जन के साथ ही भगवान नारायण का ध्यान भी किया जाता है। उपवास रखा जाता है। सबसे पहले आपको Anant Chaturdashi का महत्व बताते हैं। इस दिन मोक्ष की प्राप्ति के लिए भगवान विष्णु की भी पूजा की जाती है। इसके लिए Anant Chaturdashi का व्रत रखा जाता है। बंधन का प्रतीक सूत्र हाथ में बांधा जाता है। व्रत के पारायण के समय इसको खोल दिया जाता है। इस व्रत में नमक का सेवन नहीं करते। पारायण में मीठी चीजें जैसे सेवई या खीर खाते हैं। इस दिन गजेंद्र मोक्ष का पाठ करने से जीवन की तमाम परेशानियां दूर होती हैं।
देखिए, Anant Chaturdashi पर आप साधना करके, प्रार्थना करके अनंत वरदान पा सकते हैं, इसलिए इसको Anant Chaturdashi कहते हैं। मुख्यतः Anant Chaturdashi पर भगवान विष्णु की उपासना की जाती है मोक्ष प्राप्त करने के लिए। बंधन का प्रतीक अनंत सूत्र अपनी भुजा में बांधा जाता है और शाम को व्रत समाप्त करने के बाद इस बंधन को खोल दिया जाता है। Anant Chaturdashi पर दोनों वेला भगवान विष्णु की पूजा करें और दोनों ही समय गजेंद्र मोक्ष का पाठ करें। अगर Anant Chaturdashi पर ऐसा करते हैं तो मुक्ति और मोक्ष का मार्ग सरल हो जाता है।
Anant Chaturdashi व्रत रखने से मिलने वाला पुण्य कभी समाप्त नहीं होता। ये काम्य व्रत है जिसे सांसारिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए रखा जाता है। तो आइए अब आपको बताते हैं Anant Chaturdashi व्रत की महिमा। पांडवों को Anant Chaturdashi व्रत से खोया राज्य मिला था। श्री कृष्ण ने पांडवों को इस व्रत के बारे में बताया था। पांडवों ने द्रौपदी सहित रखा था Anant Chaturdashi व्रत। Anant Chaturdashi पर श्रीहरि से विशेष कृपा पाने के लिए उनकी आराधना कीजिए। भगवान नारायण का ध्यान, पूजन और उपासना कीजिए। आपकी हर विपदा, हर मुसीबत हर लेंगे Shrihari. Bureau report, good news today.
और चलिए हमारे मेहमानों का रुख कर लेते हैं। वान्या आर्या जी के पास जाना चाहूंगी। वान्या जी, जब विसर्जन की प्रक्रिया शुरू होती है, जब गणपति बप्पा की विदाई का बेली बेला आता है, घर से जब उनकी विदाई की जाती है, तो उनके कान में अपनी मनोकामनाएं कही, कही जाती हैं। तो कहते हैं कि सिर्फ विसर्जन गणपति बप्पा का नहीं है, हमारे परेशानियों का, हमारे दुखों का भी विसर्जन उनके साथ ही हो जाता है। और ये मनोकामना तो की ही जाती है कि आप अगले बरस फिर से आइएगा, हमारे जीवन में पधारिएगा और हमारे जीवन में सुख समृद्धि इसी तरह से बरकरार रखिएगा। विसर्जन क्यों करते हैं, कैसे करते हैं?
बहुत सुंदर प्रश्न आपने पूछा शगुफ्ता जी, और बहुत ब्यूटीफुली एक्सप्लेन किया। ये विसर्जन जो है कि मतलब आपके जीवन की जितनी भी ऑब्स्टेकल्स हैं उनका भी जो है विसर्जन हो जाए। तभी कहते हैं ना कि हर चीज को गणेश जी हर लेते हैं, सुख करता दुख हरता, मतलब हमारे सुख, हमारे जीवन में सुखों का करना और दुखों का हरना, इसकी इनकी एनर्जी जो है वो ही ऐसी है। आज के दिन जो है विष्णु भगवान का भी पूजन होता है उन्हें, और जो है आज के दिन जो है उनसे मोक्ष की कामना, सेल्वेशन की कामना भी जो है वो की जाती है। और आज के दिन व्रत भी रखा जाता है। काफी लोग, जो लोग अगर आप लोग मेडिकली फिट हैं, आपके डॉक्टर्स आपको अलाउ करते हैं, तो आज के दिन आप फास्ट भी जो है वो आप कर सकते हैं। इसमें आपको कुछ भी नमक नहीं खाना है। गणेश रक्षा स्रोत का आज आप पाठ करें और जो है उनकी जो कथा है, वो जो गणेश चतुर्थी के अनंत चतुर्थी की कथा है, उस पूरी कथा को भी आप सुने। उसमें गणेश जी कुछ मैसेजेस हमें जो दे के जाते हैं। ये विसर्जन जो है, ये जो पूरा दस दिन का जितनी भी आपकी प्रक्रिया चलती है, तो यहाँ पर गणेश जी हमें जीवन में बहुत कुछ सिखा के जाते हैं। जो ये एग्जाम्पल्स हैं आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में भी जो है इनको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। गणेश जी कहते हैं कि जीवन में जो है अपने स्वाभिमान को जो है हमेशा अपने जीवन में हमें बरकरार रखना है, अपनी बुद्धि, अपने डिसीजन मेकिंग को जो है वो हमें रखना है। उनके कान में जो भी आपको विश है, जो भी आपको चाहिए अपने जीवन में, उनके कान में आप वो विश बोलते हैं। उनको पोटली का सामान बांध के देते हैं, because अभी वो दस दिन आपके घर रखे रह के गए हैं, तो he is like a family member to us. तो वो जो है उनका जो विसर्जन होगा, जैसे मैंने आपको प्रक्रिया बताई थी कि एक एक चीज जो है हमें विसर्जन के टाइम पर उनको साथ बांध के देनी है।